अर्जुन ने पूछा जो आपकी सेवा में सदैर्तत पर रहते हैं या जो अव्यक्त निर्विशेश ब्रह्म की पुजा करते हैं इन दोनों में से किसे अधिक पूर्ण माना जाए? श्री भगवान ने कहा जो लोग अपने मन को मेरे साका रूप में एकाग्र करते हैं और अध्यन्त शद्धा पूर्वक मेरी पूजा करने में सदैर्व लगे रहते हैं वे मेरे द्वारा परम सिद्ध माने जाते हैं लेकिन जो लोग अपनी इंद्रियों को वश में करके तथा सबों के प्रति संभाव रखकर परम सत्य की निराकार कल्पना के अंतरगत उस अव्यक्त की पूरी तरह से पूजा करते हैं जो इंद्रियों के अनभूती के परे है, सर्व व्यापी है, अकल्प निये हैं, अपर लोगों के मन पर मेश्वर के अव्यक्त निराकार सुरूप के प्रतिया सकत हैं, उनके लिए प्रगती कर पाना अत्यंत कष्ट प्रद है, देहधारियों के लिए उस शेत्र में प्रगती कर पाना सदैव दुश्कर होता है, जो अपने सारे कारें को मुझ में अर्पित करके तथा विचलित भाव से मेरी भक्ती करते हुए मेरी पूजा करते हैं और अपने चित्तों को मुझ पर इस्थित करके निरंतर मेरा ध्यान करते हैं उनके लिए हे पार्थ मैं जन्म मृत्यु के सागर से शेगरू धार करने वाला हूँ मुझ भगवान में अपने चित्तों को इस्थिर करो और अपने सारी बुध्धी मुझ में लगाओ इस प्रकार तुम निस्संदे मुझ में सदैव वास करोगे हे अर्जुन हे धननजय यदि तुम अपने चित्तु को विचल भाव से मुझ परिस्थिर नहीं कर सकते तो तुम भक्ति योग के विदी विधानों का पालन करो इस प्रकार तुम मुझे प्राप्त करने की चाहा उत्पन करो यदि तुम भक्ति योग के विदी विधानों का भी अभ्यास नहीं कर सकते तो मेरे लिए कर्म करने का प्रयत्न करो क्योंकि मेरे लिए कर्म करने से तुम पूर्ण अवस्था को प्राप्त होगे किन्तु यदि तुम मेरे इस भावनामरत में कर्म करने में असमर्त हो तो तुम अपने कर्म के समस्त फलों को त्याग कर कर्म करने का तथा आत्मे स्थित होने का प्रयत्न करो यदि तुम यह अभ्यास नहीं कर सकते तो ग्जान के अनुशीलन में लग जाओ लेकिन ग्जान से श्रेष्ट ध्यान है और ध्यान से भी श्रेष्ट है कर्मफलों का परित्याग क्योंकि ऐसे त्याग से मनुष्य को मना शांती प्राप्त हो सकती है जो किसी से द्वेश नहीं करता लेकिन सभी जीवों का दयालु मित्र है जो अपने को स्वामी नहीं मानता और मित्या अहंकार से मुक्त है जो सुख दुख में संभाव रहता है सहिश्नु है सदैव आत्म तुष्ट रहता है आत्म सैयमी है तथा जो निश्चय के साथ मुझे मन तथा बुद्धी को इस्थिर करके भक्ति में लगा रहता है ऐसा भक्त मुझे अत्यंत प्रिय है जिससे किसी को कष्ट नहीं पहुंसता तथा जो अन्य किसी के द्वारा विचलित नहीं किया जाता जो सुख दुख में भय तथा चिंता में संभाव रखता है वह मुझे अत्यंत प्रिय है मेरा ऐसा भक्त जो सामान्यकारे का लापों पर आशित नहीं है जो शुद्ध है दक्ष है चिंता रहित है समस्त कष्टों से रहित है और किसी फल के लिए प्रयत्न शील नहीं रहता मुझे अतिशय प्रिय है जो ना कभी हर्षित होता है ना शोक करता है जो ना तो पच्टाता है ना इच्छा करता है तथा जो शुब तथा अशुब दोनों प्रकार की वस्तुओं का परित्याक कर देता है ऐसा भक्त मुझे अत्यंत प्रिय है जो मित्रों तथा शत्रों के लिए समान है जो मान तथा अपमान शीत तथा गर्मी सुख तथा तुष्ट रहता है जो किसी प्रकार के घरबार की परवा नहीं करता जो ज्यान में दड़ है और जो भक्ति में सनलगन है ऐसा पुरुष मुझे अत्यंत प्रिय है जो इस भक्ति के अमर पत कानुसरन करते हैं और जो मुझे ही अपना चरम लक्ष बना कर शद्धा सहित पूर् पेण सनलगन रहते हैं वे भक्त मुझे अत्यधिक प्रिय हैं